ओम शान्ती आज तारीख है 13 मई 2023 अभी पढ़ेंगे और सुनेंगे प्यारे मीठे शिव बाबा की ज्यान मुरली मीठे बच्चे लक्ष सोप से आत्मा रुपी मेले कपड़े को साब करो पवितरता के मैनर्स धारन करो और दुसरों को कराओ प्रेशना कौनसी जादूगरी बहुत फसकलास जादूगरी है कैसे उत्तर इश्वर्य जादूगरी फसकलास है क्योंकि इससे नर्कवासी से स्वर्गवासी बन जाते हैं पतित से पावन बन जाते, यह जादुगरी बाप ही सिखलाते है, बाबा कहते बच्चे शरी फालो करो, तुम राजाओ का राजा बन जाएंगे, आत्मा को पवित्र बनाओ तो शरीर भी पवित्र मिलेगा, पूराना तन मंधन एंशोर कर दो तो नया मिल जाएगा, ऐसा सोध संगम पर बाप ही सिखलाते है, गीत है, आज अंदेरे में है इनसान, ओम शांती, बच्चों ने गीत की लाइन सुनी, एक तरफ है सारी दुनिया भक्ती मारगवाले, तुसरे तरफ तुम बच्चे हो ग्यान मारगवाले, वो भक्ती की सीड़ी चड़ते रहते हैं, और जितनी भक्ती की सीड़ी चड़ते हैं, उतना नीचे आते हैं, फिर जितना ग्यान की सीड़ी चड़ेंगे, उतना सद्गती को पाएंगे, भक्त भी पहले अवेबिचारी होते हैं, पीछे वेबिचारी बनते हैं, फिर बिलकुल ही अंदश्रदा में चले जाते हैं, कुछ करते हैं शास्त्र वेद उपनिशत पड़ते हैं फिर भी कहते हैं भगवान जब आएंगे तब ही आकर हमारी सद्गती करेंगे सद्गती दाता को ही पतितपावन कहा जाता है अभी तुम बच्चे रोशनी में आये हो पतितपावन बाप को जानते हो और उनको याद करते हो ज वह कहते हैं ज्यान अंजन सतकुरुदिया अज्यान अंधेर विनाश कोई सुर्मा नहीं है ये ज्यान की बाते हैं ज्यान के साथ योग भी रहता है अब तुम बच्चों का बुद्धियोग लगा हुआ है निराकार परंपिता परमात्मा के साथ परंतु तुमारे में भी नंबरवार है और कोई साथ और कोई मनुक्ष मात्र का सरवशक्तिवान परंपिता परमात्मा के साथ योग है नहीं तुमको भी बाप से मुक्ति और जिवनमुक्ति धाम से योग लगाना पड़ता है मुक्ति जिवनमुक्ति के लिए भी देवी म्यानर्स चाहिए इस समय स सबके म्यानरस हासूरी है, परमपिता परमात्मा के गून गाया जाते है, मनुक्ष रुष्टे का बेजरूप है, सत है, चैतन्य है, आनंद का सागर है, ज्यान का सागर है, पवित्रता का सागर है, फॉर एवर है, उनका ये पद अविनाशी है, और कोई मनुक्ष का बना नहीं सकता, नहीं तो खेल कैसे चले, तुम फॉर एवर नहीं बन सकते हो, एकी जनम के लिए तुम बनते हो, एकी स्पीड़े गाये हुए है, तुम फॉर एवर बनो, यह काईदा नहीं है, मैं हूँ ही एवर प्योर, रहता ही हूँ परमधाम में, मेरे पास ग्यान पवि पवित्र बनाते हैं, और कोई ऐसे कहने सके कि मैं परमधाम से आया हूँ, मुझ बाप को याद करो, बल सन्या से अपने को परमात्मा भी कहलाते हैं, परन तु नहीं कह सकते कि मैं परमधाम से आया हूँ, अब मुझे याद करो, इन महावक्यों की कोई कौफी नहीं कर सकते पाप कहते हैं मैं आता ही हूँ तुमको राजाओ का राजा बनाने अब बनेंगे वही जो कलब पहले बने होंगे तुम जानते हो कितने बच्चे पवित्र बनते हैं कितने अशुद्ध मेले भी बन जाते हैं बाप आकर मेले कपड़ों को साब करते है आत्मा ही मेली बनती है आत्मा को समझाते है तुमको माया ने कितना मेला बना दिया है एक जनम की बात नहीं है जनम जनमांतर की बात है अब बाप आकर आत्मा को साब करने के लिए लक्ष सोब देते है कहते है मुझे याद करो तो सورग में भेजा था माया ने महिला बना दिया अब तुमको स॔रग का मालिक बनाने आया हूँ मैं इस ब्रह्मातन से शिक्षा दे रहा हूँ आत्मा को कiséeते हैं दे सई दे के सबी सबंदों को भूल मुझ बाप को याद करो आत्मा साफ हो जाएगी फिर तुमको शरीर भी भविश्य में नया मिलेगा तत्वादी भी सत्वरदान हो जाते है बाप कहते हैं इस पुराने दुनिया को भूल जाओ मुझे याद करो तो मेरे पास पहुच जाएंगे इस पुराने दुनिया में कोई चीज बनाते है तो उस पर नया नाम रख देते हैं जैसे नई दिल्ली कहते है परन तो दुनिया तो पुरानी है ना अब तुम बच्चों का बुद्ध्योग पुराने दुनिया से बिलकुल हट जाना चाहिए तुम आत्माओं को स्वीट फोम में जाना है अब अपने को आत्मा निच्चे करना पड़े और बाप को याद करो अंतम अतिसो गती हो जाएगी मनुक्षतों अने को को याद करते हैं कोई गुरू को कोई श्रिकिष्ण को परन्तु यह नहीं जानते श्रिकिष्ण आदे कहा गए यह भी नहीं जानते कि पुनरजनम सबको लेना है जरूर यह रसम शुरुष्टी के आदे से चली आ रही है सर्ट्यूग आदी में देवे देवता थे तो जरूर पुनरजनम भी वहाँ से शुरू हुआ पहले पहले श्रिकिष्ण फर्ष्ट पावंद मनुक्ष्य उनकी महिमा जादा है लक्ष्मि नारण की इतनी नहीं है क्योंकि बच्चे पवित्र सतोब्रदान होते है परन्तु यह नहीं जानते कि श्रिकिष्ण फुरी कहा है वैकुंट कहते बरंतु Satyuk का किसी को पता ही नहीं है श्रीकिशन को द्वापर में ले गए है वह नाम रूप दुसरे जनन में होज नहीं सकता श्रीकिशन तो Satyuk में था तुम जानते हो यह जगतमबा जगतपिता जाकर श्री लक्ष्मिनारान बनते है सत्युक को कुरुष्ण पूरी कहा जाता है अब है कंस पूरी या आसुरी नाम है वहा है देवी संप्रदा या है आसुरी संप्रदा है यह नाम स्रिप गिता में है और कोई शास्त्रों में हो न सके बाप बेड़ संगम पर समझाते है तो बाप है रचीता उनको कहा जाता है मनुख्ष सुरुष्टी का बेजरुप तुम गाते भी हो बाबा आप पतित पावन हो इस पतित दुनिया को आकर पावन बनाओ पावन सुरुष्टी को रच कर पतित दुनिया का विनाश कराओ बरोबर ब्रह्मा द्वारा पावन सुष्टी रचते है फिर शंकर द्वारा पतीद सुष्टी का विनाश होता है यह बाते और कोई नहीं जानते अब तुम बच्चे बाप के साथ योग लगाते हो तुम देखते हो महिले कपड़ों को सटका लगाते है तो कोई फट भी पढ़ते है इतने भी अजामिल जैसे पापी है जो बिल्कुर साप नहीं होते है बाबा कितना अच्चे रिती समझाते है बच्चे मोष्ट बिलबेड बाप और मोष्ट बिलबेड सुगधाम को याद करो यह अती दुखधाम, सभी तरही तरही करते हैं, एक दो को मारते हैं, फिर कहते हैं, भगवान रक्षा करो, बाप तो है लिबरेटर, तुम जानते हो बाबा आया है, इन पर्टिकुलियर, मने खास, हम बच्चों को और सभी को इन जंदल, आम शांती दाम ले जाते हैं, तुम मालिक बनाते हैं, बच्चों को बार-बार समझाते हैं, कि तुमको दैविगुन धारन करना है, एम अबजट तो भुद्धी में है, यह पवित्रता के मियनर्स और कोई नहीं सुनाते हैं, सन्यासी तो घरबार चुड़ाते हैं, तुमको घरबार नहीं छोड़ना है, परंत को जाकर ग्यान सुनाओ, बहुत आकर तुमारे चर्णों में गिरेंगे, बातों की बिगर उन्हों का उधार हो नहीं सकता, क्योंकि तुम नौलेच देती हो, बाकि चर्णों में गिरने की कोई बात नहीं है, कोई नमस्तिवा रामरम कहते हैं, तो जवाब देना होता है, इस पुरानी दुनिया से मुख मोड़ना पड़े, जैसे राम और रावन का चित्र है, क्रिश्न का भी चित्र है, नरक को लात मार रहा है, सरक का गोला हाथ में है, बाबा बहुत अच्ची दर समझाते है, परंतु वीरला कोई ये व्यापार करते है, बाप को तन, मन, धन, दे, नया लेलते है, यहाँ फस्कलास इंशुरेंस है, बाप कहते है, तुम आत्मा को पवित्र बनाएंगे, तो शरीर भी पवित्र मिलेगा, फिर स्वरग में राजा ही करेंगे, इसलिए इनको सोदागर और जादुगर भी कहते है, पतित को पावन बनाना या इश्वर य जादुगरी है, बाप कहते है, नरकवासियों को सुरकवासि बनाओ, कैसे फस्कलास जादुगरी है, प्राप्ति बहुत है, बाप कहते है, राजाओ का राजा बनो, फालो फादर करो, यह बाप ब्रहमा बाबा अदर कुमार है, ममा कुवारी कन्या है, तो फालो करना कहेंगे हम भाई बाप से वरसा लेते हैं, वैसे लोकिक में बहन को वरसा नहीं मिलता है, भाई को मिलता है, यहाँ तुम सब को मिलता है, क्योंकि तुम सब आत्मा हो, बाप कहते हैं, तुम सब को मेरे पास आना है, फिर तो यह भाई बाप का नाता तूट जाता है, वाहे बा पच्चों को बाप को याद करना है, ऐसे नहीं कोई योग में बिठा है, तुमको लक्ष मिला हुआ है, मूरली सुनकर फिर चलते फिरते योग में रहना है, यात्रा है, जा रहे है, आड़ घंटा भर सर्विस करो, बह भी चूट है, बाकी टाइम देदा है, मुख्य बात है पवितरता की, एक दो को पतिद बनाते, आदी मद अंत दुख्य किया है, अब बिलकुल जाड सड गया है, बाबा आकर सडे हुए जाड को देवी जाड बनाते है, अब स्रीमत पर चलो, शिव बाबा भी बात करते है, तो ब्रह्मा भी बात करते है, परंतु तुम जानते हो शिव बाबा हमारा बाब भी है टीचर भी है तो सत्गूरू भी है तुम बच्चे भी हो स्टूडेंट भी हो और तुमसे गैरंटी करते है तुमको वापिस ले जाओंगा ऐसी गैरंटी और कोई कर न सके वह तुसरी अपने उपर बड़े बड़े टाइटिल रखा लेते है अब तुमको अथारिटी मिली है तुम समझा सकते हो कि जगत गुरू है एक वही सबको सद्गती करते है ऐसी सुकदाता बाब को कोई जानते नहीं है अगर बाब को जाने तो प्रापर्टी को भी जान जाए अच्छा मात पिता बाब दादा को मात पिता बाब दादा का मीठी मीठी सिकी ले दे बच्चो प्रती याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुवानी बाब की रुवानी बच्चों को नमस्ते हम रुवानी बच्चों की रुवानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते बाबा नमस्ते धारना के लिए मुक्य सार अंतम अतिसो गती के लिए पुरानी दुनिया से दिल हटा कर अपना मुख मोड लेना है अपने स्वीट होम को याद करना है दुसरी पॉइंट सोदा गर बाप से सच्चा सोदा करना है तन, मन, धन सब इंशोर कर फालो फादर करना है वर्दान हद की दिवारों को पार कर मंजिल के समी पोचने वाले उपराम भवो किसी भी प्रकार की हद की दिवार को पार करने की निशानी है पार किया उपराम बना उपरम सिती अर्तत उड़ती कला ऐसी उड़ती कला वाले कभी भी हद में लटकते वा अटकते नहीं है उन्हें मंजील सदा समीब दिखाई देती है वे उड़ता पंची बन करम के इस कलफ रुक्षक की डाली पर आएंगे बेहत के समर्त और सुरुप से करम किया और उड़ा करम रुपी डाली के बंदन में फसेंगे नहीं सदा स्वतंत्र होंगे स्लोगन है अनुभो की अथॉरिटी बनो तो माया के भिन्न भिन्न रायल रुपो से दोका नहीं खाएंगे अच्छा ओम शांती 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 थैंक यू बाबा थैंक यू